अगर आपकी सालरी 15,50,000 से कम है और आपने ATC में इन्वेस्ट किया हुआ है 1,500,000 या उससे ज्यादा मेडी क्लेम लिया हुआ है 25,000 रुपीज या उससे ज्यादा और आपने हाउसिंग लोन का इंटरेस्ट पे करा है 2,000,000 या उससे ज्यादा तो आपके लिए old regime ही ज्यादा better है जो नया budget आ रहे है उसके according